सिरोही नमस्कार मित्रों, आबुर्द प्रदेश सिरोही में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। सिरोही में बहुत सारे मंदिर स्थित होने के कारण देवनगरी कहलाती है। सिरोही राज्य के शासक देवड़ा चौहान अपनी बहादुरी और तलवारों के लिए प्रसिद्ध थे। सिरोही में राजस्थान का एकमात्र हिल स्टेशन Mount Abu स्थित है, जिसे राजस्थान का शिमला कहा जाता है। सिरोही को वर्ष 2014 में स्वच्छ भारत अभियान के लिए राजस्थान के 33 जिलों में पहला स्थान मिला था। सिरोही का प्राचीन नाम शिवपुरी था। राव शोभाजी ने शिवपुरी शहर को बसाया था। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला तथा सबसे ठंडा स्थान Mount Abu सिरोही में स्थित है। सिरोही में देवड़ावाटी भाषा बोली जाती है। राजस्थान में सर्वाधिक पर्यटक घूमने के लिए Mount Abu सिरोही में आते हैं। सिरोही में गरासिया जनजाति सर्वाधिक मात्रा में है। सिरोही नस्ल की बकरी भारत में बहुत लोकप्रिय है। तो आइए मित्रों, सिरोही के प्रसिद्ध स्थानों के बारे में जानते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं।
asalgarh kila,
asalgarh किला मूल रूप से परमार वंश के शासकों द्वारा बनाया गया था और बाद में 1452 ईस्वी में महाराणा कुंभा द्वारा इसका पुनर्निर्माण, जीर्णोद्धार किया और अचलगढ़ नाम दिया गया था। किले के पहले द्वार को हनुमान पोल के नाम से जाना जाता है। इसमें ग्रे ग्रेनाइट के बड़े ब्लॉक से बने दो टावर स्थित है। कुछ चढ़ाई के बाद किले का दूसरा द्वार चंपापोल है, जो आंतरिक किले के प्रवेश द्वार के रूप में कार्य करता है। किले के अंदर और आसपास ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व की कुछ विशेषताएं हैं। किले के ठीक बाहर अचलेश्वर महादेव मंदिर है। वहां शिव के पैर के अंगूठे की पूजा की जाती है और एक पीतल की नंदी भी वहां स्थित है। मंदिर के पास एक तालाब के चारों ओर पत्थर की तीन भैंसें खड़ी हैं। किले में जैन मंदिर हैं। इन्हें 1513 में बनाया गया था।
chandravati Nagar,
यह आबू अहमदाबाद राजमार्ग पर आबू रोड से 6 किमी दूर स्थित है। यह परमारों का तबाह हो चुका शहर है। इसका वर्तमान नाम चंदेला है। 10वीं और 11वीं शताब्दी में अर्बुद मंडल के शासक परमार थे। चंद्रावती परमारों की राजधानी थी। यह नगर सभ्यता और व्यापार का प्रमुख केंद्र था। यह परमारों की राजधानी थी, इसलिए यह विरासत, संस्कृति और सभी प्रकार से समृद्ध थी। आबू के परमार राजा सिंधुराज पूरे मारुमंडल के शासक थे। वास्तु की दृष्टि से चंद्रावती एक उत्कृष्ट उदाहरण थी। कर्नल टॉड ने अपनी पुस्तक ट्रैवल इन वेस्टर्न इंडिया में कुछ चित्रों के माध्यम से चंद्रावती के अतीत के गौरव का उल्लेख किया है।
dilwada Jain Mandir,
पूरे विश्व में Mount Abu के जैन मंदिरों की तीर्थ यात्रा महत्वपूर्ण मानी जाती है।
बाहर से साधारण सा दिखने वाला यह मंदिर भीतर पहुंचने पर आपको अद्वितीय वास्तुशिल्प और इसमें की गई पत्थरों पर शानदार नक्काशी से अचंभित कर देगा। इसकी आंतरिक सज्जा में कलाकारों की बेहतरीन कारीगरी दिखाई पड़ी दे जाती है। इस मंदिर को बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में बनाया गया था तथा इसकी छतों, मेहराबों और खंभों पर की गई कारीगरी को देखकर आप ठगे से रह जाएंगे। दिलवाड़ा के मंदिरों की अपरिभाषित सुंदरता और मंदिर के आसपास की हरियाली से भरपूर शांत वातावरण लाजवाब है।
nakki jhil
झील Mount Abu के मध्य में स्थित नक्की लेक भारत की पहली मानव निर्मित झील है। इस झील को देखे बिना Mount Abu की यात्रा पूरी नहीं मानी जाती। कई किंवदंतियों में से एक किंवदंती यह है कि इस झील को देवताओं ने अपने नाखूनों से खोद कर बनाया था, इसीलिए इसका नाम नक्की झील पड़ा। जब आप नक्की झील में नाव की सैर करते हैं तो मंत्रमुग्ध करने वाली पहाड़ियां, आश्चर्यजनक अद्भुत आकार की शिलाएं और हरी भरी वादियों से भरपूर नज़ारे आपको अभिभूत कर देते हैं। प्रकृति प्रेमियों और फोटोग्राफर्स के लिए झील का साफ सुथरा नीला पानी, हरी भरी वादियां और चारों तरफ की प्राकृतिक छट्ठा रूमानी, कल्पित तथा अद्भुत अंश स्वप्निल और तृप्त करने वाले इस आकर्षण भरे स्थल को देखने को बाध्य करते हैं।
guru Shikhar
Aravalli की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। आध्यात्मिक कारणों के साथ ही 1722 मीटर समुद्र तल से ऊपर गुरु शिखर से Mount Abu का विहंगम दृश्य देखने के लिए, प्रकृति की छट्ठा को निहारने के लिए गुरु शिखर की यात्रा अनुपम है। गुरु शिखर पर चढ़ने से पहले भगवान दत्तात्रेय का मंदिर दिखाई देता है। पास में ही एक अन्य मंदिर है जो कि महर्षि गौतम की पत्नी अहिल्या को समर्पित है। मंदिर से कुछ ही दूरी पर एक बड़ा पीतल का घंटा लटका हुआ है जिस पर 1141 ई उत्कीर्ण है। पुराने असली घंटे के खराब हो जाने के कारण यह नया घंटा लगाया गया है जिसकी झनकार दूर दूर तक सुनाई देती है। यह एक आम बात है कि यहाँ आने वाला प्रत्येक दर्शक इस घंटे तक पहुंचकर इसे बजाना चाहता है तथा इसकी आवाज की मधुर लहरी को महसूस करना चाहता है।
Mount Abu अभयारण्य।
राजस्थान में वन्य जीव अभयारण्यों की कमी नहीं है और उनमें से यह एक महत्वपूर्ण अभयारण्य है Mount Abu अभयारण्य। अरावली की सबसे प्राचीन पर्वतमाला के पार यह अभयारण्य काफी बड़े क्षेत्र में फैला हुआ है तथा बड़ी संख्या में वन्य जीवों का घर है। Mount Abu में आने वाले दर्शकों के लिए इस अभयारण्य में विभिन्न प्रजाति के पेड़ एच पौधे, फूलों के वृक्ष तथा विविध पक्षियों की प्रजातियां भी देखी जा सकती हैं, जो कि इसे स्वर्ग समान प्राकृतिक स्थल को परितंत्र अनुकूल पर्यटक स्थल बनाती है। Mount Abu की पहाड़ियों के निचले स्तर पर जहां कांटेदार झाड़ियां, उप उष्णकटिबंधीय जंगली पेड़ मिलते हैं, वहीं ऊपरी हिस्से में हरे भरे जंगल भी हैं।
यह लुप्तप्राय पशुओं का घर है तथा इसमें चीते, गीदड़, भालू, जंगली सुअर, लंगूर, सालबद्दी छिपकली, खरगोश, नेवला, कांटेदार जंगली चूहा आदि भी पाए जाते हैं। लगभग 250 प्रकार के पक्षी भी इस अभयारण्य को पक्षी प्रेमियों के लिए स्वर्ग बनाते हैं। तो मित्रों, अगला वीडियो आप किस जगह का देखना चाहते हो कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही, बाकी की चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। राम राम, नमस्कार। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ।